कुनाल का परदा सबके सामने फाश हो चुका है और इसी चक्कर में कुनाल पूरी तरह से बॉखला चुका है हलांकि श्रद्धा को वो महरा बना कर भागने की कोशिश कर रहा था लेकि तभी वहाँ पर पुलिस की एंट्री हो जाती है और पुलिस कुनाल को दबोच लेती है अब सब मुझे इतना बड़ा दोखा नहीं रहे सकते हो पेड़ा पेड़ा हाँ हम अच्वारी तिक्रो हो रही थी जाँ आपको मेरी कसाती है सच कजबताईगे और जो बोलके गया वो सच है या जूट कोई कुछ बोल कुरी नहीं है लेकिन जाते जाते कुनाल अभय और शद्धा की जिन्दगी में आग लगा कर जाते हैं यानि कि वह सच्चाई बता देता है कि वह आरती का पती है और यह बात सुनकर अभय का क्या एक्शन है यह बीदेखिये दो दो लेकिन आख आक्शन इस अब पुछ बोलेगा और मान जाओंगा इस अब जाओंगे पूछो अपनी प्यारी कि अपनी पती को अपनी हुआ कि हरो हुआ कि अधी खैनल की पती हुआ इस अधीं अधीं पित अधीं होटी तो इस अधीं पताए डशे यान के लिए एल बएड बबार हुआ शें झाला के नौटक है कर नौटक? अच्छिन पाची मैं फ़ल जा झाल जो खुदी पापफ करुछ कि अधिया इसे हरा कि कुनाल तो चला गया पर अभय के मन में कई सारे सवाल उठ रहे हैं जो कि वो चीक चीकर अपने परिवार वालों से पूंच रहा है और तभी आरती आती है और अभय को सच्चा ही बता देती है वेल अभ ये सत जानने के बाद क्या अभय की याददाश वापसाएगी क्या वो शद्धा को फैचान लेगा या फिर इसका कोई अलग ही इफेक्ट पड़ेगा ये देखना काफी मज़ेदार होगा वैसे आपका क्या है कहना और इस अब कमेंट ट्रैक को लेकर आप कितने एकसाइटेड है वो हमें नीचे कमेंट को जरुर बताएगा और इसी तरह की और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल जश्यो बिसको